नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है उत्कर्ष और स्वागत है आप सभी का Utkarsh 24 news में। Galvan ghati जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल यानी india china border पे पड़ता है, वहाँ पे फिजिकल क्लैश हुआ इंडियन और चाइनीज़ आर्मी के बीच में, जिसमें हमारे 20 जवान शहीद हो गए। उन सभी जवानों को हमारे चैनल की तरफ से श्रद्धांजलि। लेकिन दोस्तों यहाँ पे सवाल ये उठता है कि china के कितने जवान शहीद हुए हैं। दोस्तों आपको पहले ही बता दें, china इस समय काफ़ी गुस्से में है। उसके गुस्से का पता इस ट्वीट से लगता है। इस ट्वीट को आप ध्यान से देखिए, इस ट्वीट को किया है global times के editor in chief Hu Xijin ने। अगर मैं सही प्रोनाउंसिएशन कर रहा हूं तो इनका यही नाम होना चाहिए। इन्होंने लिखा है, based on what I know Chinese side also suffer casualty in Galwan valley physical clash. दोस्तों इन्होंने पहले ही तीन लाइन में ये साफ कर दिया है कि चाइनीज साइड को इससे भी काफ़ी नुकसान हुआ है, लेकिन इन्होंने कोई आंकड़ा नहीं बताया है। और china जैसा देश कभी कोई करेक्ट आंकड़ा पूरी दुनिया को बताता भी नहीं है। आप कोरोना वायरस के एग्जाम्पल से ही समझ सकते हैं। china में कोरोना वायरस नवंबर में ही फैल गया था, लेकिन उसने दुनिया को बताया जनवरी में, जिसकी वजह से आज कोरोना वायरस पूरी दुनिया में भी फैल चुका है और हम इस वैश्विक महामारी से गुजर रहे हैं। लेकिन ये है बात की बात, china अगर कोई चीज़ छुपा रहा है तो इसका मतलब ये आप समझ जाइए कि उसको भी काफ़ी नुकसान हुआ है। तो ये जो झड़प हुई थी India और china के बीच में, इसमें चाइनीज सोल्जर को भी काफ़ी नुकसान हुआ है। लेकिन हमारे देश में अब ये मुद्दा नहीं उठना चाहिए कि चाइनीज़ को कितना नुकसान हुआ है, बल्कि इस चीज़ पे हमारे देश को फोकस करना चाहिए कि जो हमारे देश के 20 जवान शहीद हुए हैं उनका जवाब हम कैसे देंगे china को। 6 जून को जो शांति का बात हुआ था India और china के बीच में, ये साफ लग रहा है कि अब वो फेल हो चुका है, क्योंकि उसके 9 दिन बाद ही ये इतनी बड़ी झड़प हो गई जिसमें इंडियन सोल्जर्स और चाइनीज सोल्जर्स को काफ़ी नुकसान हुआ है। तो दूसरा जो सबसे बड़ा यहाँ पे सवाल निकल रहा है कि क्या इसमें गोलीबारी हुई है। आपको पहले बता दें कि India और china के बीच में यह पॉलिसी है कि दोनों देश के जवान अगर पेट्रोलिंग करेंगे तो दोनों के हाथ में हथियार नहीं होने चाहिए, गन नहीं होने चाहिए, ताकि जब भी झड़प भी हो तो उसमें भी गोलियां ना चले। तो इसमें गोलियां तो नहीं चली है, लेकिन यहाँ पे पत्थरबाजी हुई है। जहाँ पे इंडियन सोल्जर खड़े थे उसके ठीक पीछे Galwan नदी बहती है। उस न-, पथराव होने की वजह से कई हमारे देश के जवान नदी में गिर गए और जिसके वजह से वो शहीद हो गए। अब इसका जवाब कैसे देगी India, ये देखने वाली बात है। अब मैं आपको ये बताता हूँ कि चीन इतने गुस्से में क्यों है, चीन बार-बार India के साथ झड़प क्यों कर रहा है इस समय। 1962 के बाद ये ऐसा समय है जब china काफ़ी एक्टिव दिख रहा है बॉर्डर पे और काफ़ी ज़्यादा इंडियन सोल्जर के साथ क्लैश कर रहा है, फिजिकल क्लैश कर रहा है। पहले सिक्किम में हुआ और अब ladakh में हो रहा है। आपको ये बता दें, इस चीन इसलिए गुस्सा है क्योंकि जो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन है उन्होंने ladakh तक एक रोड बनाई है और वो रोड का कंस्ट्रक्शन अभी भी जारी है, जिसको लेके चीन आपत्ति जता रहा है। अब दोस्तों इसके पीछे चीन की यही मंशा है कि अगर ये रोड बन जाता है तो आसानी से indian army के सारे टैंक जो है, सामान है, आर्टिलरी वेपन और खुद indian army इस रोड के जरिए आसानी से बॉर्डर तक पहुंच जाएगी और अगर कोई भी गतिविधि होती है china की तरफ से तो इंडियन सोल्जर उसका जवाब दे सकते हैं।
और अगर ऐसा होता है तो china की India को कब्जा करने वाली मंशा खराब हो जाएगी, इसलिए बार बार china अपनी पॉलिसी को गिना के India पे रोक लगा रहा है। अब मैं आपको बताता हूँ India china के बीच में क्या पॉलिसी हुई है। India china पॉलिसी में ये लिखा है कि एलएसी यानी लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल जो ladakh की तरफ से जाता है, वहाँ पे दोनों देश में से कोई भी देश रोड नहीं बना सकता, बंकर नहीं बना सकता, लेकिन इसके बावजूद India बंकर बना रहा है। अब दोस्तों कई लोग ये बोलेंगे कि India बंकर क्यों बना रहा है, जब पॉलिसी में ऐसा लिखा है तो ना बनाए। तो आपको ये मैं बता देना चाहता हूँ कि china ने पहले से इस पॉलिसी को बनाने से पहले ही वहाँ पे रोड और बंकर्स बना लिया था। उसके बाद उसे ये पता चला कि अगर मैंने ये जो बंकर और रोड बनाया तो फिर India भी बनाएगा, इसलिए उसने ये पॉलिसी को बनाया। अब India का ये कहना है कि जितना आपने बनाया उतना अगर हम बना लेंगे तब ये पॉलिसी लागू होगा, जिसको लेके china बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव दिखाई दे रहा है और इसी वजह से झड़प हो रही है। तो दोस्तों आपके क्या विचार हैं, कमेंट जरूर कीजिए कि china को हमें कैसे जवाब देना चाहिए। दोस्तों इस video को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि सभी के पास ये जानकारी पहुंच जाए कि china की इस समय मंशा क्या है और china इतना झड़प क्यों कर रहा है। दोस्तों video पसंद आया तो video को लाइक कीजिए, चैनल पे नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों video देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।